नमास्कार जी आज हम आपको बताएंगे नाभी मासाफ किसे करते हैं और उसके बाद के पीध किलता है यह किता करता हैं की चलता है की नाभी किसकी होई है जिसमेंसे पुछ में लक्षिंगे आपको सबसे पहले जब नाभी की सकती है तो सब करनें ना कि सब्सक्राइब आपको द नहें कि दया खारागी जायागा जैका हो एक सब्सक्ते इस बताएंір है थेलुठ कि मरणाने तो शुरेजी ठेर्पेस गासर चेकरे कोर भूलत किली काधी तो बेङ लिगए तरह पर ना है रिśंक इस नहीं टाराग हो जाएगा बड़े एजी आप चेक कर सपते हैं अपनी नाभी को इस तरह से देखो इनकी नाभी बिल्कुल सैट है तो पास में तोड़ा दगई अगर नाभी किसकी होती है तो जरा सा इस तरह से होगा तो इस तरह से यह फली लाइन की आगे पिछे आगा पूरी की पुरी इस तरह से अगर नापी खिसकी हुई होती है आप इस तरह से आज आपको सेल्फ ट्रीटमेंट ही बिताएंगे सेल्फ आप चेक कर सकते हैं अगुठा बड़ा चोटा आपको आएगा जिस तरह से हमारा हाथ का पता चलता है इस तरह से पैर के इंगुठे से पता चलेगा उसके बाद क्या है कि आप खुद अपरी नापी जब कर सकते हैं इस तरह से नापी पर आप हाथ रखेंगे आप चाहिए इस तरह से अंगुठा भी रख सकते हैं और इस तरह से हाथ से भी चेक करेंगे नापी के बिल्कुल बीचो बीच में इस तरह से आपको पल्स मैसूस हो दढ़कन मेहसूस होगी हलकी सी इधर उधर होती है तो यह समझे जाता है कि नाभी कि सकते ही है ठीक है उसके बाद आपको नाभी की मसाज बताएंगे नाभी का और ट्रीटमेंट बताएंगे सुरेज जी साथ में में सिंटम्स बताती जाओंगी तो सुरेज जी अब आपको की मसाज बताएंगे अगर आपको कबच की प्रपल्ब्लम है नाभी बार बार गिर जाती है डायजेशन सिस्ट्रम खराब है उन सब के लिए पेट की मसाज बहुत ही महत्तपुर होती है बहुत ही बैनिफित होते हैं तो अभी सुरेज जी आपको सेल्फ मसाज बताएंगे क आप सेल Springs में हुआ है। खैसे चाहिए छल्क हात और बहुत ही हलका करें हां कि नहीं और सबूस्पी नियुक्त कि नाबी अगर गरती है तो उसके लक्षेन और राएते हैं पही धर्ण वी हो सकते हैं तो यह लक्षेन रहते हैं लाएब तो यह भी नेक्स टप किजिए नेक्स टप किजिए दोनों हाथों से आप लेफ्ट हैंड से राइट वाले साइड पर किजिए इस तरह से लेफ्ट हैंड से राइट पेट पर राइट से लेफ्ट हाथ से यह देखिए इस तरह से करेंगे पिलकुल बहुत हलके हाथ से मसाज क करेंगे और बहुत ही अच्छे से लगा लेंगे अभी नेक्स करेंगे यह देखिए उपर इन्होंने इसार से इस तरह से करेंगे यह लास्ट अब करनें अब degrees g देखिए यह दोनुं हातों को यूज़ करते हुए इस तरह से अधी यह आप छादा समय के लिए नहीं करनी है हल्के हाध से मसास करनी है यह आप दस मिनट से उपर नहीं करनी है 5-10 से बीच में करेंगे इसके बाद हम सिकाई करेंगे इस तरह से तवे पे कपड़े को गरम करेंगे, कपड़े के अंदर कुछ नहीं है, तवे पे कपड़े को गरम करेंगे और इस तरह से टैप मोशन में पेट पे हलके हलके सिकाई करेंगे, यह देखिए, बिल्कुल घसीट कर नहीं करनी है, टैप मोशन में करनी है, उसी तरह से